Hi friends, welcome back MI Medicine Info. दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे myoril injection के बारे में। myoril injection के बारे में जानेंगे, कब लगाया जाता है, कैसे लगाया जाता है, साइड इफेक्ट, सावधानियां, सारी बातें जानेंगे। वीडियो के लास्ट तक बने रहिए एंड चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, एक वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो कभी-कभी क्या होता है, महिला हो पुरुष हो, जब वो एक पोजीशन में सो रहे होते हैं तो मसल्स अकड़ जाती है, यानी मसल्स में खिंचाव आ जाता है, यहाँ तक कि व्यक्ति मूव नहीं कर सकता, यानी हिल डुल नहीं सकता, हिलने डुलने में भी प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे में हम एनाल्जेसिक का इस्तेमाल करते हैं, एसिक्लोपेरा, डाइक्लोपेरा यानी डाइक्लोफेनिक पैरासीटामोल, एसिक्लोफेनिक पैरासीटामोल के कॉम्बिनेशन में टैबलेट यूज करते हैं। जब आराम नहीं लगता तो कुछ मसल्स रिलैक्सेंट ड्रग लिखी जाती है, जैसे कि क्लोरोजोक्साजोन और थाइकोल्चिकोसाइड टैबलेट। अब इनको खाने के बाद कभी-कभी क्या होता है, आराम नहीं लगता, तो ऐसे में मसल्स रिलैक्सेंट इंजेक्शन भी लिखे जाते हैं। तो उसी की हम बात कर रहे हैं myoril injection. इसके अंदर होता है थायोकोल्चिकोसाइड, तो ये आपको चार एम जी में मिल जाता है पर टू एम एल में, पचास से साठ रुपए की कीमत में आसानी से मिल जाता है। सनोफी फार्मा इसको मैन्युफैक्चर करती है और बहुत ही अच्छा चलने वाला इंजेक्शन है, तो इसको दिया जाता है। ये क्या काम करता है, आपकी मसल्स को रिलैक्स करने का काम करता है। कुछ लोग बोलते हैं कि नस पे नस चढ़ गई, वो नस पे नस चढ़ना नहीं होता, मसल्स आपकी खिंच जाती है, रेजिडिटी हो जाती है, स्केलेटल मसल कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है। तो ये क्या काम करता है, आपकी मसल्स को रिलैक्स करता है, जिससे कि आपका दर्द दूर हो जाता है। अब इसको लगाते समय सावधानियां क्या होनी चाहिए, देखिए अगर इसको आपको लगाया गया है तो आपको डिजीनेस हो सकता है, यानी चक्कर जैसा आ सकता है, सेडेशन हो सकता है, तो ड्राइविंग ना करें। लीवर किडनी के अगर पेशेंट है लगाया जा सकता है कम मात्रा में, प्रेगनेंसी में भी लगाया जा सकता है, पर गायनोकोलॉजिस्ट की एडवाइस में लगा सकते हैं, क्योंकि कई बार प्रेगनेंसी में बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन होते हैं तो आपको नुकसान दे सकता है। प्रेगनेंसी में एडवाइस लेना बहुत जरूरी होता है। तो ये है थायोकोल्चिकोसाइड, एक मसल्स रिलैक्सेंट ड्रग जो कि आपके मसल्स को रिलैक्स करता है और आपके मसल्स के दर्द को दूर करता है। अब इसके साइड इफेक्ट की अगर हम बात करें तो साइड इफेक्ट इसके कुछ खास नहीं हो सकता है, आपको डायरिया हो जाए या थोड़ा मोड़ा आपका पेट डिस्टर्ब हो जाए, इस तरह के साइड इफेक्ट दिखाई दे सकते हैं, बाकी कुछ साइड इफेक्ट नहीं होते। डोज, अगर इसकी डोज की हम बात करते हैं तो इसको एसओएस की तरह इस्तेमाल किया जाता है, यानी जरूरत पड़ने पर अगर बहुत ज़्यादा समस्या है तो इसको सुबह शाम भी लगाया जा सकता है, पर आपको बारह घंटे का अंतर रखना होगा। ऐसा नहीं है आप इसको सुबह दोपहर शाम टीडीएस लगा दे, ऐसा नहीं हो सकता, आपको इसको एसओएस की तरह यूज करना होता है। इंटरमस्कुलर इसको लगाया जाता है, मसल्स में इसको लगाया जाता है, आईवी नहीं यूज किया जाता। तो दोस्तों ये था myoril injection, जिसके अंदर होता है थायोकोल्चिकोसाइड, एक मसल्स रिलैक्सेंट ड्रग है, आपकी मसल्स को रिलैक्स करके दर्द को दूर करने का काम करता है। तो दोस्तों I hope आपको समझ में आ गया होगा myoril injection. इसी तरह की इंफॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हम देते हैं आपको दवाइयां, बीमारियां, disease, clinical tips, health tips से रिलेटेड जानकारी। तो be support and like, video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दे। चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नई इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।